बिंदू चार कामा माइनस बन और माइनस दो कामा माइनस तीन को जोडने वाले रेखा खंड को सम्त्रिवाजित करने वाले बिंदू के निरते सांग ग्याद कीजिए बच्चों दो बिंदू हैं चार कामा माइनस बन और माइनस दो कामा माइनस तीन ठीक है, इन दोने को जोडने वाला रेखा खंड है, A, V रेखा खंड को सम्त रिवाजित करने वाले बिन्दू के निर्जिसां ग्याद कीजिए बच्चों हमें ऐसे बिन्दू निकाल ले हूंगे जो इस रेखा कंड को समान तीन भागों में विवाजित कर सके बच्छो समान तीन भागों में अर्थार जैसे हम इस रेखा खंड के बराबर तीन भाग करनें ठीक है बराबर जब तीन भाग करेंगे बच्छो तो जैसे माल लीजिए यह हमारा पहला भाग हो जाएगा यह हमारा दूसरा भाग हो जाएगा और यह हमारा तीसरा भाग हो जा डीवी एसी बरावर सीडी बरावर डीवी मतलब एबी के तीन भाग हो गए एसी सीडी और डीवी जो तीनों बरावर हैं ठीक है जो तीनों बरावर हैं बच्चों जब यह तीनों बरावर हैं तो बच्चों जैसे माल लीजिए कि एक भाग हो गया हमारा क्या हो गया एक भाग तो बच्चो हमें यहां पर एक लिख दें, तो बच्चो CD हमारा एक भाग हो जाएगा और DV भी हमारा एक भाग है, क्योंकि यह तीनों भाग यहां से यहां तक बराबर हैं, इसलिए यह एक भाग हो गया, यह एक भाग हो गया, और यह हमारा एक भाग हो गया, अब बच्चो ह हमें ये जो दो बिंदू हैं जो इस वेखा खंड को तीन बरावर भागों में डिवाइड कर रहा है हम इन दोनों बिंदू के निर्देसांग ज्यात करेंगे तो बच्चो C के निर्देसांग होंगे हमारे सी के निर्देसांग बच्चो सूत्र क्या होता है आपके लिए सूत्र पता है कि जो बिंदू होता है M1 X2 प्लस M2 X1 अपॉन M1 प्लस M2 इसी प्रकार Y का जम निकालेंगे तो M1 Y2 प्लस M2 Y1 अपॉन M1 प्लस M2 ठीक है तो बच्चो जब हम C के निर्देसांग निकालेंगे तो यह हमारा C point होगा ठीक है इस C point के लिए बच्चो भाग हो जाएगा हमारा देखो यह C point यहाँ से 1 परिस्तित है और यहाँ से बच्चो यहाँ से 1 और 2 परिस्तित है मतलब C के लिए जो अनपात होगा वो एक अनपात दो होगा क्योंकि ये जो C है वो A से एक भाग परिस्तित है लेकिन B से दो भाग परिस्तित है तो C के लिए जो अनपात होगा वो एक अनपात दो होगा ठीक है, तो C के लिए जो अनपात है, वो हो जाएगा बच्छो, एक अनपात दो, ठीक है, C जो है, वो रेखा खंड AB को एक अनपात दो में विवाजित कर रहा है, ठीक है, C जो है, वो रेखा खंड AB को एक अनपात दो में विवाजित कर रहा है, तो बच्चो C के मिरदे सांड हो जाएंगे हमारे M1, M1 बच्चो हमारा एक हो जाएगा M1, X2, तो बच्चो X2 हमारा माइनस का दो पिलस M2, X1, M2 और X1 हो जाएगा 4 अपान 1 प्लस 2, क्योंकि सूत्र में हो था M1 प्लस M2, बच्चो इसी प्रकार ये तो हमारे लिए X का हो गया, अब हम मतलब C के लिए, Y के लिए निकालने, Y का दर्जे संग निकालने, तो बच्चो सूत्र हो जाएगा M1, Y2, तो बच्चो M1 हमारा 1 है, और Y2 हो जाएगा हमारा माइनस का 3, प्लस, ठीक है, M2 बच्चो M2 हमारा 2 है, और बच्चो M2 हो जाएगा माइनस का 1, अपान 1 प्लस 2, तो बच्चो ये हो जाएगा देखो, माइनस का 2, प्लस का 8, बटे 3, कॉमा माइनस 3, माइनस 2, बटे 3, 8 में से 2 जाएगा बच्चो 6 बच्चेगा, और ये माइनस 5 बटे 3, 6 बटे 3 का मतलब 2, तो 2, माइनस 5 बटे 3, ये बच्चो C के निर्देसांग हो जाएगे, ठीक है, यह जो C point है उसके निर्दे सांग है 2, minus 5 उटे 3 ठीक है अच्छो तो अब हम D के निर्दे सांग जाद करेंगे बिंदू D के निर्दे सांग ठीक है बच्छो सूत्र क्या होता है हमारा M1 X2 plus M2 X1 upon M1 plus M2 अब बच्छो D के लिए जो अनपात होगा क्योंकि D जो है वो A से 2 भाग परिस्तित है ठीक है तो बच्छो D के लिए जो अनपात होगा वो हो जाएगा 2 अनपात 1 क्योंकि यहां से यहां तक 2 परिस्तित है और यहां से 1 ठीक है और C के लिए अनपात क्या था क्या था पैद्छो अनपाथ 2 अब D के लिए क्या हो जाएगा दो अनपाथ 1 क्योंकि यह जो D है वो यहां पर यहां से यहां तक दो भाग परिस्तित है एक वहाग दो भाग और यहां से यहां तक एक अनपाथ मतलब एक परिस्तित है तो D के लिए जो अनपात होगा वो होगा दो अनपात एक तो अब सूत्र लाएंगे M1 X2 तो अच्छो M1 हमारा दो जाएगा और X2 है माइनस का 2 प्लस M2 M2 हमारा 1 X1 4 अपन M1 प्लस M2 इसी प्रकार वच्छो जब हम बाई का निर्दिशांग निकालेंगे तो क्या होगा M1 Y2 तो M1 हमारा 2 है और Y2 माइनस का 3 प्लस M2 बाई 1 माइनस का 1 अपन M1 प्लस M2 थीक है तो बच्छो यह जाएगे माइनस के 4 प्लस के 4 बटे 3 माइनस के 6 और माइनस का 1 बटे 3 0 बटे 3 माइनस 7 बटे 3 बच्छो यह जाएगा 0 माइनस 7 बटे 3 ठीक है तो बिंदू D के निरसांग होंगे हमारे 0 कामा माइनस 7 बटे 3 तो बच्छो आप लिए यह कोशन समझ में आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और हमें कमेंट्स भी कीजिए आते हैं बच्छो कोशन नमबर 3 की ओर